हलो एविवन वेलकम बैक अगें टू माई यूटीव चैनल आज मैं आज क्यों सानी इंकलेव सेक्टर 124 में आपके लिए 4BHK की कोठी लेके जो की आपको मिल जाती है रेडी टू मुव और बिलकुल में रोड से बिलकुल नजदीक अल्रेडी जो है आस पास यहां पर फैमि इस रह रही हैं बिलकुल सामने 4BHK का यह घर रहने वाला है जिसका एरिया है 135 गज complete rooms में आपको washroom attach मिलते हैं wooden का काम सारा complete मिल जाता है wallpapers आपको complete घर के अंदर मिल जाते हैं जैसा मैं आपको अभी घर दिखाने वाली हूँ आपको as it is यह deliver होने वाला है सबसे पहले यह आपके घर का front elevation आ जाता है जो की आपको complete tile work के साथ मिल जाता है complete जो है आपको यहाँ पे railing मिल जाती है यहाँ पे घर के बाहर gate यहाँ पे बना हुआ है बड़ी गाड़ी के लिए जो है यहाँ पे अलग से gate है उसके साथ ही यहाँ पे stairs बनाई गई है आईए भी घर के अंदर enter कर जाते हैं पार्किंग स्पेस जो है आपको घर के अंदर मिल जाता है यहाँ पे कोई भी अराम से आप अपनी SUV या तो सिडान गाड़ी यहाँ पे पार कर सकते हैं आउटर stairs आपके आजाती है फॉल सिलिंग जो है आपको complete घर के अंदर मिल जाती है LED लाइट्स आपको मिल जाती है उसके लावा आप यहाँ पे भी कोई जो है अपनी गाड़ी पार कर सकते हैं या तो आप अपने इसको टूबले स्पेस बना सकते हैं आपका sitting स्पेस बना स रहेगा आईए अभी चलते घर के अंदर एंटर होने से पहले यहाँ पर आउटर stairs आजाती है आपकी आप देख सकते हैं so that अगर आपकी दो families भी हैं आपको उपर भी kitchen मिल जाता है आपको नीचे भी kitchen मिल जाता है तो बहाद से stairs से जो नीचे रहेंगे उनको कोई disturbance ने होग उसके साथ ही heavy जो है आपको wooden का यहाँ पर door दिया जा रहा है एंट्री करते ही यह आजाता है आपका living space यहाँ पर काफी ज़्यादा जो है spacious आपका living area यहाँ पर आजाता है जहाँ पर काफी बड़ी जो है हम आपको window प्रोवाइट करवा रहे हैं आपकी fall ceiling आ जाती है वाल पर बहुत ही सुंदर सा बॉल पर आ जाता है उसके साथ ही काफी बड़ा जो है हम आपको यहाँ पर LED पैनल बना के देख रहे हैं जिसमें आप देख सकते हैं हमने नीचे storage के लिए cabinets बनाए हैं lights दियें साथ में उसके साथ ही यहाँ पर आ जाता है आपके घर का modular kitchen complete modular kitchen आपक क्रॉक्री सेक्शन आपको बना के दिये जा रहा है यहाँ पर यह आपका क्रॉक्री सेक्शन आ जाता है soft closer के साथ जो है आपकी complete यह modular kitchen रहने वाली है आईए अभी चलते हैं घर के first bedroom की और यह आपके घर का first bedroom है जैसा आप यह room देख रहे हैं आपको complete as it is गे deliver होने वाला है with attached washroom आ जाता है wallpapers आ जाते हैं cupboard आ जाते हैं जो कि आपको full height के मिल जाते हैं बहुत ही सुन्दर और heavy जो है आपको fall ceiling मिल जाती है और यहाँ पे आपका काफ़ी बड़ा LED पैनल आ जाता है back side के लिए विजिए washing area के लिए आपको mass door यहाँ पे बना के दिये जा रहा है पिछे washing area जाता है उसके साथ ही यहाँ पे है आपके घर का second bedroom यहाँ पे भी आपको attach washroom मिल जाता है attach आपका washing area जाता है same आप जैसा यह घर देख रहे हैं आपको hazardous gear deliver होगा यहाँ पे आईए अभी चलते हैं घर के first floor की और complete जो है आपको railing यहाँ पे लगा के दी जा रही है यहाँ पे भी बाहर जो है आपको false link बना के दी जा रही है front पे जो है आपके यहाँ पे आ जाती है railing जहाँ पे आपको glass work करके दी जा रहा है यहाँ पे आपका tile work के रिया जाता है चट पे जाने के लिए जो है यहाँ से भी आपकी outer stairs रह रही हैं यहाँ पे ऐसा नहीं कि आपके घर के अंदर से stairs है आपको नीचे वालों को भी छत पे जाने तो बाहर से जा सकते है mass door दिये जा रहा है door दिये जा रहा है same आपने जैसे यह नीचे देखा है आपको उपर same ही बना के दे रहे हैं यह living area आ जाता है यहाँ पे काफी बड़ी window है fall ceiling है यहाँ पे LED panel है सामने बिल्कुल modular kitchen है यहाँ पे आपके घर का third bedroom है आपको as it is deliver हो रहा है with attached washroom back side पे आपका washing area आ जाता है उसके साथ ही यहाँ पे है आपके घर का fourth bedroom दोनों room के साथ जो है back side की balcony attached रहेगी washroom attached है wooden का काम complete मिल जाता है बहुती सुन्दर जो है आपको यहाँ पे slider जो है cupboards दीए जा रहे है आपका dressing area आ जाता है यह complete आपको मिल जाता है यहाँ पे बहुती सुन्दर घर आपको यह मिल दा है यहाँ पे जो की 135 गचका है आईगे उसके बाद मैं छत्वी दिखा देती हैं आपको चत पे जाने के लिए जो है आउटो स्टेर्स है यहाँ पे यहाँ पे आप अपना स्टोर बना सकते हैं कोई भी यहाँ पे काफी ज़्यादा स्पेस है यह चत आ जाती है यहाँ पे काफी ज़्यादा स्पेशियस चत है टंकियां आपको यहाँ पे लगा के दीजी जा रही है और रेड़ी फैमिलीज आप नियरवाय देख सकते हैं सराउड़ने एरिया मैं और रेड़ी फैमिलीज रह रही है बहुती सुन्दर कोठी है जो कि आपको बिल्कुल हाइवे से नजदीक मिल जाती है यहाँ पे 135 गजकी है 4 भी अजके है बिल्कुल रेड़ी है वुडन का काम जो है कंप्लीट यहाँ पे हो रखा है अगर मैं प्राइस की बात करूँ प्राइस जो है इसका 1.27 CR है बहुत उसी सुन्दर कोठी है ज्यादा जानकारी के लिए मुझे कॉल करे